Hello everyone, welcome back to Homework Corner. कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम करेंगे हिंदी की Worksheet class 2 से। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले जितने भी पार्ट मैंने अपलोड किए हैं Hindi Worksheet के, उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। साथ में प्लेलिस्ट का लिंक भी है, तो आप अदर सब्जेक्ट की वीडियो भी देख सकते हो। बेमेल शब्दों पर गोला लगाइए। अजगर, परवल, अदरक एंड कटहल। तो इन शब्दों में बेमेल कौन सा है? देखिए, परवल, अदरक, कटहल, ये सब्जियों के नाम है, लेकिन अजगर किसका नाम है? एक जानवर का नाम है, तो यहाँ पे अजगर जो है वो बेमेल है। घर, भवन, बतख, महल। तो यहाँ पे जो बतख है वो बेमेल है, क्योंकि ये तीनों चीजें तो, अ, घर, महल, भवन पर्यायवाची शब्द है और ये निर्जीव चीजों के नाम है। कमीज, साड़ी, कुर्ता, कपड़ा। तो यहाँ पे जो कपड़ा है वो बेमेल है, क्योंकि कमीज, साड़ी और कुर्ता ये वो चीजें हैं जो कपड़े से बनाई जाती है, बनी हुई है कमीज, साड़ी, कुर्ता, लेकिन यहाँ पे कपड़ा जो है वो बेमेल होगा। नदी, सरिता, टटनी, किनारा। तो यहाँ पे किनारा जो है वो बेमेल है। अमरूद, पपीता, सीताफल, केला। तो सीताफल जो है वो सब्जी का नाम है जिसे हम पेठा भी कहते हैं, तो ये यहाँ पर बेमेल है। अब दूसरा क्वेश्चन है, कोष्टक में से सही शब्द चुनकर खालिस्तान भरे। मेरी बहन दिल्ली में रहता है या रहती है? तो मेरी बहन दिल्ली में रहती है, तो सही शब्द होगा यहाँ पे रहती है। राधा किताब पढ़ रही है। शिमला का मौसम ठंडा है कि ठंडी है? तो आएगा ठंडा है। सीता खाना खाती है। मेरा भाई दिल्ली में रहता है, सॉरी गलती से कल लिखा गया था यहाँ, मेरा भाई दिल्ली में रहता है। मिलते जुलते शब्द लिखे। हाथ का कैसे हो जाएगा? साथ, नाथ, मोर, छोर, डोर, घड़ी, सड़ी, डाल, चाल, माल, धरा, खरा, मरा। ठीक है, तो ये है मैं मिलते जुलते शब्द। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दिए गए अपठित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दो। देखिए, अपठित का मतलब होता है जिसे हमने पहले पढ़ा ना हो। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। एक जंगल, घने जंगल में एक शेर रहता था। वह बहुत भूखा था। घूमते घूमते उसे एक गुफा दिखाई दी। उसने सोचा जब इस गुफा में रहने वाला जानवर वापस आएगा तब मैं उसे मारकर खा लूंगा। देखिए, हमें छोटी क्लास से ही हिंदी इंग्लिश दोनों में हमें, अ, जो है अपठित गद्यांश कराना चाहिए।
ठीक है, ताकि बच्चों का जब बड़ी क्लासेस में हो और पेपर में जो है अनसीन पैसेज आए तो इजीली जो है उन्हें अटेम्प्ट कर पाए। तो छोटी क्लास से ही हमें बच्चों को ये देना चाहिए। शेर कहाँ रहता था? और बच्चा इजीली इतनी दो तीन लाइनों को पढ़ भी लेता है। तो शेर कहाँ रहता था? घने जंगल में। ठीक है। घूमते घूमते शेर कहाँ जा पहुँचा? गुफा में। शेर शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सिंह। जंगल शब्द का पर्यायवाची शब्द होगा वन। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, चित्र पहचान कर कोई पाँच वाक्य लिखे। देखिए, हमें बच्चों को हिंदी में जब हम चित्रों को देखकर वाक्य लिखते हैं तो इसे हम बोलते हैं हिंदी में चित्रकथा, इंग्लिश में बोलते हैं पिक्चर कंपोजिशन। तो हमें बच्चों को देना चाहिए ताकि वो अपनी लैंग्वेज में चाहे छोटा या बड़ा सेंटेंस लिखना सीखे, वाक्य लिखना सीखे। तो सबसे पहला जो पिक्चर है इसमें दिया हुआ है बादल, तो बच्चा अपनी उसमें लिख सकता है कि घने बादल छाए हुए हैं या आसमान में बादल हैं। दूसरा लिख सकते हैं वर्षा हो रही है। तीसरा हो सकता है बच्चे नाच रहे हैं। छाता बहुत बड़ा है। फिफ्थ हो सकता है फूल खिल रहे हैं। फूल खिल रहे हैं। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ आपको ये वीडियो कैसी लगी। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.